periods और मासिक धर्म तो एक ऐसी चीज़ है, एक ऐसी घटना है लड़कियों की ज़िंदगी में जिसका नाम सुन के ना ऐसे मुंह उतर जाता है, टेंशन होने लग जाती है। और उसके साथ साथ अगर जो वो दर्द, वो क्रैम्प्स होने लग जाएं तो क्या होता है कि दिन का चैन और रातों की नींद सब उड़ जाता है लड़कियों का। लेकिन ये भी अलग-अलग तरह का है। आप किसी के साथ रहते हो, एक तरफ आपकी फ्रेंड है, आप उसको देखते हो कि हाँ ये तो तितलियों की तरह उड़ रही है, उसको कोई दर्द नहीं हो रहा, और दूसरी तरफ आप हो जो बिल्कुल मतलब कि इतने परेशान हो गए हो ना कि बिल्कुल बेड से उठा भी नहीं जा रहे। तो ऐसा क्यों? सबसे पहली चीज़ तो है कि क्रैम्प्स होते क्यों हैं, उसके बाद कि उससे छुटकारा कैसे पाया जाए। तो वो सब चीज़ों के बारे में इस वीडियो में कंप्लीट इन्फॉर्मेशन दूंगी, सिर्फ वीडियो को पूरा देखना। सबसे पहले हम बात करेंगे कि ये क्रैम्प्स, ये दर्दनाक चीज़ होती क्यों है, ये क्यों होती है। जो हमारा गर्भाशय होता है, जो लड़कियों का यूटरस होता है, उसकी कुछ लाइनिंग्स होती हैं और उस लाइनिंग्स में जब, अ, जो महिला है वो गर्भवती होती है, जब प्रेगनेंसी होती है, तो उसी लाइनिंग, वही लाइनिंग हेल्प करती है क्या करने में, बच्चे को जोड़ने में। तो हर महीने जो गर्भाशय है वो तैयारी करता है कि हाँ आ, इस बार तो महिला गर्भवती होगी। लेकिन जब महिला गर्भवती नहीं होती तो वो क्या करता है कि जो उसने वो लाइन तैयार की थी वो उस लाइन को और कुछ खून को जोड़ करके निकाल देता है, जो मासिक धर्म में, जो periods में निकलता है, जो आपको आपके पैड पर दिखाई देता है, वो सब चीज़ें वो निकाल देता है। तो होता क्या है कि जब ये चीज़ें निकलती हैं तो हमारा जो गर्भाशय होता है उसको बिल्कुल ऐसे स्क्वीज़ होना पड़ता है, ऐसे कॉन्ट्रैक्ट होना पड़ता है, फिर जाके वो लाइनिंग और वो खून निकलता है। और इसमें उसकी मदद करता है एक केमिकल जो क्या होते हैं, प्रोस्टाग्लैंडिन्स। तो वो क्या करते हैं, जो वो मसल होते हैं जो कॉन्ट्रैक्ट और रिलैक्स कर रहे हैं, जो वो मसल है उनके अंदर ऑक्सीजन की कमी हो जाती है और ऑक्सीजन कम होने की वजह से जो लड़कियां हैं, जो महिलाएं हैं, उनको जो दर्द महसूस होता है, जो क्रैम्प्स होते हैं, वो होते हैं। और आपने ऐसा देखा होगा कि स्टार्टिंग के दिनों में तो ये बहुत ज़्यादा होता है, धीरे-धीरे जो मतलब थर्ड फोर्थ डे होता है तो ये कम हो जाता है, क्योंकि जो प्रोस्टाग्लैंडिन है उसका अमाउंट कम हो जाता है हमारे शरीर के अंदर, तो इसीलिए आपको क्रैम्प होते हैं। अब मेन मुद्दा कि इससे छुटकारा कैसे पाए, क्या करे और क्या नहीं करे। तो सबसे पहले हम बात करते हैं कि आपको करना क्या है, आपको क्या करना है। सबसे पहले सबसे ईजी और सबसे अच्छा मेथड बताती हूँ जो मैं यूज़ करती हूँ, जो मुझे बहुत ज़्यादा पसंद है, हॉट वाटर बैग। आप एक हॉट वाटर बैग लेके आ सकते हैं, अ, आप वो वाला बैग भी ले सकते हैं जिसके अंदर आप लिड ओपन करें और उसके अंदर गर्म पानी डालें और फिर उसको अपने जो पेट है उसके नीचे वाला जो भाग होता है, लोअर एब्डोमेन जिसको बोलते हैं, वहाँ पर आप उसको लगाएं थोड़ी देर और आपको क्या है कि बहुत ज़्यादा रिलीफ मिलेगा, दर्द जो है वो कम हो जाएगा। तो आप वो यूज़ कर सकते हैं। आजकल इलेक्ट्रिक वाले हॉट वाटर बैग आने लगे जिसके अंदर थोड़ा जेल वगैरह होता है, उसमें आपको क्या करना है, सिर्फ उसका चार्जर उसके साथ मिलता है, उसको कनेक्ट करना है, सिर्फ कुछ ही मिनट्स के लिए आपको उसको चार्ज करना है और वो थोड़े लंबे समय तक आपको हीट देगा, मतलब कि लंबे समय तक आप उसको यूज़ कर सकते हैं, वो हीट प्रोवाइड करेगा। और अगर आपको ये सब कुछ नहीं खरीदना, नहीं मन है लेने का, लेकिन हीट चाहिए, तो आप क्या कर सकते हैं, सिर्फ एक बॉटल लो, उसके अंदर गर्म पानी डालो, लेकिन उसको रैप करना मत भूलना, किसी टॉवल या किसी कपड़े से, थोड़ा थिक कपड़े से आप उसको रैप करो और उसको आप यूज़ करो। अगर आप उसको रैप नहीं करोगे तो क्या होगा, स्किन जल सकती है आपकी, तो रैप करना मत भूलना और आप नॉर्मल बॉटल से भी काम चला सकते हैं। तो सबसे ईजी सॉल्यूशन मैंने आपको बता दिया, हॉट वाटर बैग, आप वो यूज़ कीजिए, दर्द आपका जो है वो बहुत हद तक कम हो जाएगा। उसके बाद नेक्स्ट चीज़ मैं आपको बताती हूँ आप क्या कर सकते हैं, एक्सरसाइज। आप सोच रहे हो पागल हो गई ये, एक तो मुझसे तो बेड से नहीं उठा जाता उन दिनों में, और ये बोल रही हूँ मैम कि एक्सरसाइज कर लो। वो एक्सरसाइज इसलिए बोल रही हूँ कि आप, आप रेगुलर अगर एक्सरसाइज करते हैं तो ये जो पेन है ये रिलीफ होता है। और उस टाइम पे आप क्या कर सकते हैं, जो इजी इजी कुछ योगासन होते हैं आप वो कर सकते हैं, जैसे कि चाइल्ड पोज, जैसे कि शवासन जिसमें बिल्कुल सीधा ही लेटना है आपको, ऐसे कुछ आसन। और आपने ऐसा नोटिस किया होगा कि जब भी आपको बहुत ज़्यादा दर्द हो रहा होता है और आप किसी एक पर्टिकुलर पोज में थोड़े टाइम तक लेट जाते हैं तो दर्द ठीक हो जाता है, तो वो कुछ योगासन होते हैं, कुछ पोजेज होते हैं, वो आप यूज़ कर सकते हैं, जिससे क्या होगा, आपका पेन रिलीफ होगा। तो वो वाली एक्सरसाइज मैं आपको बोल रही हूँ, तो वो करेंगे तो पेन रिलीफ होगा। उसके बाद आप क्या मेथड यूज़ कर सकते हैं, थर्ड चीज़ है कि आप अच्छी अच्छी चीज़ें खाइए, हेल्दी हेल्दी चीज़ें खाइए उस टाइम पे। जैसे कि आप ऐसे फूड को कंज्यूम करो, ऐसा खाना खाओ जिसके अंदर मैग्नीशियम ज़्यादा होता है। अब किसके अंदर मैग्नीशियम ज़्यादा होता है, केला जो बनाना होता है वो आप खा सकते हैं। ग्रीन लीफी वेजिटेबल्स मतलब कि जो हरे पत्ते वाली सब्जियाँ होती है वो आप खा सकते हैं, उसके अंदर मैग्नीशियम और आयरन दोनों ज़्यादा होते हैं, तो वो आपकी बहुत हेल्प करेगा। और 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 सबसे इंटरेस्टिंग और सबसे टेस्टी सी चीज़ बताती हूँ, चॉकलेट, डार्क चॉकलेट आप खा सकते हैं। डार्क चॉकलेट के अंदर बहुत हद तक बहुत ज़्यादा मैग्नीशियम होता है और वो बिल्कुल हेल्प करता है आपका पेन रिलीफ करने में, तो आप वो खा सकते हैं। हेल्दी हेल्दी चीज़ें आपको खानी है उस टाइम पे जिसके अंदर मैग्नीशियम ज़्यादा है, तो वो हेल्प करेगा क्या आपके पेन को कम करने में, तो ये आप ट्राई कर सकते हैं। उसके बाद आपको क्या करना है, आप कुछ टी भी ट्राई कर सकते हैं, जो अदरक होती है जिंजर, उसकी टी ट्राई कर सकते हैं, या फिर आप सौंफ की जो चाय होती है वो ट्राई कर सकते हैं, वो भी बहुत हद तक रिलीफ करेगी आपके पेन को। तो ये कुछ हेल्दी चीज़ें थी जो आप यूज़ कर सकते हैं अपना पेन रिलीफ करने के लिए। और आप क्या कर सकते हैं, आप मसाज कर सकते हैं। अगर आपके पास कोई है तो उसको पकड़ो और बोलो कि प्लीज़ मेरे शोल्डर पे, मेरे बैक पे मसाज कर दे। और अगर आपके पास कोई नहीं है, आप अकेले रह रहे हो, तो भी टेंशन नहीं लेनी है, अपने आप से थोड़ा थोड़ा मसाज करना है बैक पे, शोल्डर पे, ताकि आपको बहुत, मतलब आपको बहुत हद तक रिलीफ मिलेगा उससे। तो आप मसाज ट्राई कर सकते हैं। उसके बाद आप क्या कर सकते हैं, आप पेन किलर ले सकते हैं, दर्द की दवा जो होती है वो ले सकते हैं। और अगर आपके भी दिमाग में ये चीज़ बैठ गई है कि दर्द की दवाई नहीं लेनी है periods के टाइम पे, उससे क्या होगा, उससे जो गर्भाशय है वो कमज़ोर हो जाएगा, प्रेगनेंसी नहीं होगी, पता नहीं क्या हो जाएगा, अजीब हो जाएगा मेरे अंदर कुछ, ऐसा कुछ नहीं होता है। उससे दर्द बर्दाश्त करने की ज़रूरत नहीं है, पेन किलर ले सकते हो। लेकिन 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 अगर आपको कोई दिल से रिलेटेड, हार्ट से रिलेटेड कोई प्रॉब्लम है, किडनीज के अंदर कोई प्रॉब्लम है, या फिर आपको कोई अल्सर्स है, छाले हैं जैसे कि पेट में हो जाते हैं, इसोफेगस में हो जाते हैं, ऐसा कुछ है तो आप अपने डॉक्टर की सलाह लेकर ही दवाई लीजिए। लेकिन अगर आपको ऐसा कुछ भी दिक्कत नहीं है तो आप पेन किलर बिल्कुल प्लीज़ ले लीजिए अगर बहुत ज़्यादा दर्द हो रहा है तो। और ये जो चीज़ें मैं मेथड्स बता रही हूँ उससे भी ठीक नहीं हो रहा है तो आप ले सकते हैं, इतना दर्द बर्दाश्त करने की आपको ज़रूरत नहीं है, आपके गर्भाशय पे कोई असर नहीं करेगी वो, ले लेना। <laughs> उसके बाद क्या चीज़ें आपको अवॉइड करनी है, क्या चीज़ें आपको बिल्कुल नहीं करनी है, जो चीज़ें आपका पेन बढ़ाती हैं, उसमें एक होता है शराब का सेवन, वो आपको बिल्कुल नहीं करना है। स्मोकिंग वो आपको बिल्कुल नहीं करनी है, धूम्रपान जिसे हम बोलते हैं हिंदी में, वो बिल्कुल यूज़ मत करना वो चीज़ें। और जो प्रोसेस्ड फूड होते हैं, जो जंक फूड होते हैं, ऐसा मन करता है उस वक्त पे खाने में, लेकिन नहीं खाना, क्योंकि वो चीज़ें सिर्फ क्या है कि नुकसान करेंगी और अनहांस करेंगी आपके पेन को, वो कोई हेल्प आपकी नहीं करेंगी। तो ये चीज़ें आपको नहीं करनी है और जो मैंने आपको बताया वो करना है। लेकिन अगर आप ये सब मेथड यूज़ कर लेते हो जो मैं आपको बता रही हूँ, like hot water bag, massage वसाज, ये सब कुछ आपने कर लिया, लेकिन आपका दर्द ठीक नहीं हो रहा है, फिर भी बहुत ज़्यादा दर्द होता ही जा रहा है और वो इतना दर्द है कि आप अपना काम नहीं कर पा रहे हो, आप अपने डेली का वर्क नहीं कर पा रहे हो, मतलब कि आप बिल्कुल ऐसे बेड पे ही हो, बिल्कुल उठा भी नहीं जा रहा है, स्कूल कॉलेज जो भी आपका है वो मिस हो रहा है, बिल्कुल जाया नहीं जा रहा, तो आपको डॉक्टर को डॉक्टर के पास जाके दिखाने की ज़रूरत बिल्कुल भी है, क्योंकि ये आपके लिए कोई बड़ी दिक्कत भी हो सकती है। तो आपको चेकअप करवा के ही दवाई लेनी है। वो डायग्नोस करेंगे, पर्टिकुलरली देखेंगे कि आपको क्या प्रॉब्लम हुई है, उसके हिसाब से आपको दवाई देंगे, उसके हिसाब से आपको ट्रीट करेंगे। तो अगर बहुत ज़्यादा ही पेन है और ऐसी चीज़ों से ठीक नहीं होता है तो प्लीज़ डॉक्टर के पास जाइए। और अगर इस वीडियो से कुछ भी सीखा, कुछ भी जाना, कुछ भी अच्छा लगा और आपने ये मेथड यूज़ किए हैं पहले या फिर आपको कुछ नया मेथड इसमें जानने को मिला तो वो मुझे ज़रूर लिख के भेजना। इस वीडियो को अंत तक देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद एंड प्लीज़ स्टे ट्यून्ड।